ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक महाभागिशाली राशिया 25 मार्च 2019 सोमबार का दिन है चैत्रमास के कृष्ण प्रक्ष की पंचमी तिति है जिसे रंग पंचमी के रूप में मना जाएगा आपको और आपके पूरे परिवार को सबसे पहले रंग पंचमी की बहुत बहुत शुपकाम नाए 25 मार्च को विशाखा नक्षत्र दो पार 11 बच के 12 मिनिट तक उसके बाद अनुराधा नक्षत्र प्रारम हो जाएगा दिशासूल की एदी हम बात करें तो पूरुदिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुक्सान दाई माना जाएगा यदि किसी कारणवास पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो धरपण में अपना मुह देख करके यात्रा कर सकते हैं राहुकाल जो कि सुबह साड़े साथ बजे से लेके नो बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शूब माँग्लिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए गरह गोचर के दि हम बात करें तो गरहों के राजा सुरिदेव मीन राशी में चंद्रमा जोकी ब्रषचिक राशी में मंगल वरशब राशी में, बुध कुम्ब राशी में, गुरु वरश्चिक राशी में, शुक्र कुम्ब राशी में, शनी धनु राशी में, राहु मितुन एवं केतु धनु राशी में रहेंगे इस ग्रह गोचर के अनुसार इन छे राशी वालों को होगा कम महनत में ज़्यादा फाइदा ये छे राशीयां इस प्रकार है व्रशब करक कन्या व्रश्चिक मकर और कुम्भ इनको सबसे ज़्यादा लाब का योग बन रहा है तो मित्रो हमने जो ग्यानवर्धक जानकारी आपको दी है उसको आप अधिक से अधिक लोगों को शेर करीगा लाइक करीगा कमेंट करीगा और यदि अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सबस्क्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवार